आधि देवा को तिल भेडा बनाते हैं बूजा करने के लिए वो मैं बताने जाने हूँ तो इस लिए में बराबर की क्वाइंटिटि बेना है और ऐसे गुड को बारीख हातों से अच्छे से मीज लेना है बहुत ही अच्छा हो जाएगा और इसके बाद देखे ऐसे कर लेंग जैसे mix कर लेंगे गुड़ और तेल जिससे कहीं गुड़ जादा ना हुगूँ अब इसको हमने लंबे में सेप में कर लिया यह देखिए अब इसका हम सेफ देंगे लंबा वाले कर लेंगे फिर मतलब सर और पैर ऐसे करके यह देखिए यहाथ का सेप दिया हमने भी इससे उ उपर वाला उपर का सिर रुखा मतलब वहां हो जाएगा उपर वाला यह देखिए जैसे वह बन रहता नहीं है छेतों में बैठ है फिर यह ऊपर का सेफ होंगे हमारा यह नीचे से पैर लिए लिए डिवाइट कर देगे लिए देखिए आपने फिर उसके बाद बीस से आख अगेरा मतलब फेस का जो फीचर देना होगा आख मून आख वो दे लिए तो ये देखें वेड़ा अन्मोस त्यार हो गया है ये देखें इसकी गोल गोल आखें आखों का सेप देंगे इसकी आखें हो जाएंगे अब्रो अदलब आखें बना देंगे इस नाख बना दिया बीच में इसमाईली फेस बना देंगे कोशिश करी लिए और टूड़ी है फिर से कोशिश देख रहे हैं आप वीचर तयार हो रहा है ऐसे मतलब जैसे गोड़ थोड़ा वाला होता है बाद अच्छे से बन जाए तो इसको जिस तरह अच्छे से से बन जाए देखें बन गया फेस का इसमाड़ी कोशिश सफल हो गया तो ऐसे ही आख मूँ देदीजे गोली गोली अच्छा करके अच्छा करके और चाहे तो शेब भी ने सकें मतलब जैसे बना सकें तो यह दोनों आखें रख दी गई है और फेस का फीचर भी हो गया फेस भी तैयार हो गया है पूजा के लिए भीड़ा बनके तैयार है बागी जो किनारे किनारे तील है उसको इसी सेप में सेट कर लिए पेट में या जहां भी आपको कमाम लग रहा हो अपलेट अपनी क्लीन कर लिए तो दोस्तों कैसे लगे आपको मेरी यह एडिया वन तब बनाने का आपको बीदे आपको कैसा लगा मेरा बताना और जो भी चोटी मोटी चीज़े है तो इसी तरह मैं जादा से जादा प्यार देते रहें सब्सक्राइब करते रहें सेर करते रहें लाइक करते रहें थैंक्स वाचिंग